ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन पूरे 12 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि ग्रहन अक्षत्रों के साब से आपकी राशी वालों के लिए 20 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन 12 दिनों का समय किस प्रकार रहने वाला है इन बारा दिनों में आपको किनकिन चीजों से फाइदा होगा किनकिन चीजों से आपको साफधान रेना होगा साथ इसाथ इन बारा दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वेपार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण और शटीक जानकरी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं वीडियो बहुत महत्पपूर्ण है सुरू से इन्तों तक वीडियो को आप पूरा देखें बिल्कुल भी वीडियो को आप मिश ना करें या दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो को लाइक जुरू करें आप सबसे पहले और सक्च दिल से कमेंस बोक्स में जैश शूरेदेव जैश शनीदेव और माता लक्ष्मिय अवश्य लिखें जिससे आपकी सबस्त मनो कामनेप पूर हो तो चलिए दोस्तों बात करते हैं किस प्रकार रहेगा आपकी राशी वालों के लिए ग्रह नक्षत्रों के इसाफ से 20 अगस्त कर 31 अगस्त याने कि बारा दिनों का यह महत अपोन समय चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यह समय ग्रह गोचर पून रूप से आपके पक्ष में हैं आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत वैशशक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनो योग से अपने लक्षय को पूरा करने में आप शंगलन रहेंगे युवा वर्ग अपने केरियर के पृती पून एकागर चित रहेंगे और सफलता भी अवश्य ही प्राप्त करेंगे दोस्तों साथिसाथ आप लोग कैसे भी परिष्टिती में शामाने रहते हैं आप अपने कर्म वे पृशार्थ के माध्यम से अपने उपलब्दियों को हासिल कर लेंगे शंतान के विद्या अध्यन से संबंदित कोई महत्पपून कर रहें शंपन होगा दोस्तों साथिसाथ उधार दिया हुआ पैसा प्राप्त करने के लिए अब उचित अफशर हैं इसलिए आप प्रियास रत रहें बच्चों से संबंदित कोई समस्या हल होने से बहुत अधिक आपको रहत महसूस होगी किसी नज़िदीक रिष्टिदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंद पुने सोहार्द पूर्ण बनेंगे साथ साथ पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त संबंदित परिसानियों में ऐ प्रतियासित सुधार आने से स्वैम को आप उरजावान महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास वे पराक्रम से अपने कार्यों को पूरा करने में आप शक्षम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन संबंदित योजना भी बनेगी दोस्तों साथ साथ अगर कोई भवन निर्मान संबंदि कार्यों रुका हुआ हैं तो अब इस समय उसका पूरा होने के योग बन रहे हैं साथ साथ किसी प्रोपर्टी को खरीदन संबंदी योजनाय भी बनेंगी आपका वैज्यानिक दरश्टिकोन तता उन्नत सोच आपके घर तता व्यवशाय दोनों में समांजस बना कर रखेगी दोस्तों साथ साथ यह समय प्रोफेशनल पढ़ाई में अध्यनरत विद्यार्तियों को उचित सफलता प्राप्त होगी आप अपने लक्षे के प्रती पूर्ण रूप से एकागरचित काम करने में सफल रहेंगे भूमी या वाहन के लिए रण लेने की भी योजनाई बनेंगी परन्तु जल्द ही आप उसे चुकता करने में भी शक्षम भी रहेंगे दोस्तों साथ साथ यह समय दूसरों के मामलों में हस्त छेप आप ना करें जिसकी वज़े से एक कारण ही लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे बिना पड़े किसी भी कागज या फिर दस्तावेज पर आप हस्ताक्षर ना करें साथ ही क्रोध वे गुस्ते पर अंकुस रखना आपके लिए अतियावशक है साथ साथ इस्तियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचित कारण का सहरा आप ना लें अन्यता कोई परिशानी उत्पन हो सकती है कोई व्यक्ति आपसे चिकनी चुपड़ी बाते करके आपकी कोई गुप्त बात निकलवा सकता है इसलिए आप साफधान रहें दोस्तो साथ साथ किसी के साथ भी बात चीत करते समय बहुत अधिक ध्यान रखें कि आपकी किसी नकारात्मक बात से संबंद बहुत अधिक खराब हो सकते हैं महिलाएं विपरेत लिंगी विक्तियों के साथ बात चीत के दोरान साफधानी बढ़ते किसी प्रकार की बदनामी भी हो सकती है दोस्तों साथ यह समय नकारत्मक प्रवर्ति के लोगों से आप दूरी बना कर रखें क्योंकि उनके दोरा समाज में आपके खिलाफ कुछ गलत फैमिया उत्पन करने की योजनाएं बन सकती है कभी कभी गुस्से में आप आक्रमक रुख अपना लेते हैं जिससे आप अपने लिए ही परेशानिया खड़ी करते हैं अपने इस वेवार पर थोड़ा आप कंट्रोल करें दोस्तों साथ साथ यह समय कभी कभी किसी नकारत्मक परस्तितियों के उत्पन होने से विचलित और निरास भी आप हो सकते हैं फिजूल खर्ची पर भी नियंतन रखना आपके लिए अति आवशक हैं रूपे पैसे के लेंदेन के मामलों में किसी पर भी भरोसा आप ना करें किसी रिष्टेदार से सम्बंदित ए प्रिय समाचार प्राप्त होने से मन काफी उदास रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय किसी लापरवाई की वज़े से पैसा बरबाद हो सकता है इसलिए आप सावधान रहें बहतर होगा कि कोई भी निर्ने लेने से पहले अनुबवी व्यक्ति की सला आप आवस चलें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच चल रही गलत फैमिया दूर होंगी साथ ही किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है परिवारिक परिस्तितियां पूर्णतें पक्ष में रहेंगी घर के बड़े आशिरबाद वे सयोग घर के वातावरण को शुखद में बना कर रखेगा दोस्तो साथिसाथ यह समय विपरीत परिस्तितियों में जीवन साती का पूर्ण सयोग आपको प्राप्त होगा प्रेम संबंध भी मर्या दित रहेंगे दोस्तो साथिसाथ यह समय परिवार में सिनुमावाता वरण रहेगा और आपके प्रेम संबंद भी बहुत अधिक मजबूत होंगे दोस्तो बात अगर आपके करियर और वैवसाई की करें तो यह समय वैपार में कुछ परेशानिया महसूस होंगी नए तथा अजनभी लोगों पर आप विश्वास ना करें तथा मिजदी की यत्रा संपन भी हो सकती है जो आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगी नोकरी पेशा व्यक्ति अपने ऑफिस में अपना उचित वैवार बना कर रखें दोस्तों साथी साथ वैपार को पुनहें उठाने के लिए आप भरसक प्रियास और परिश्रम करें आंसिक रूप से आपको सफलता विप्राप्त होगी परन्तु कुछ विरोधा भासी प्रवर्ति के लोगों से दूरी बना कर रखें नौकरी में लक्षय को पूरा करने के लिए बौस वे अधिकारियों का दवाब बना रहेगा किसी प्रिकार के तनाव वे टक्राव होने की इस्तिती बन रही है परन्तु अगर आप धहरे और सैयम से काम लेंगे तो परिस्तितियां उन्हें सामान ने हो जाएंगी किसी अनुबवी व्यक्तिक की सला आपको मुश्किल परिस्तितियों से निकानने में आपकी मदद करेगी दोस्तो साथि साथ वैपार में भहुत परन्तु अपने काम के क्वालिटी पर और अधिक आपको ध्यान देने की आवश्कता है जिस पर इस समय कुछ विचार विवर्स भी होने की संभावना है परन्तु पार्टनर तथा कर्मचारी की हर गतिविदी तथा क्रिया कलाप पर नजर रखना आपके लिए अति आवश शक है आपकी व्यपारिक सूचनाएं भी लीक हो सकती है परन्तु आपका पूर्ण रूप से समर्पित भाब कारोबार और नोकरी में आपको कुछ अच्छे परिणाम हासिल करवाएगा किसी को पैसा देने से पहले धनकी वापसी भी सुनिचित करना आपके लिए अति आव पूर्वक चलाएं किसी प्रकार की चोट या फिर दुरगटना के योग बन रहे हैं हलकी फुलकी मौसमी बीमारी जैसे खांसी जुखाम आपको रह सकता है इसमें किसी भी प्रकार की आप लापरभाई ना वरतें तनाव अवसाद वे मौसमी बीमारियों से थोड़ा आप विवस्तित रखें दोस्तों साथ साथ कुछ समय से चल रही स्वास्थ संबंदित परिस्तानियों से यह समय आपको राहत मिलेगी रोग निर्वत्ती के लिए प्रकर्तिक तरीकों को अधिक अपनाए इसके लिए आप कुछ समय मेडिटेशन में व्यतीत करें ऐसा करना आप के स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा